जहिंद बहुत सारे बच्चे अब यी समस्या में आगया है कि कैसे दिरे दिरे बाकी सारी अकेडमी वाले अपने से पीछा चुडा लिया इस अंदोलनकर अब कोई शात नहीं दे रहा आपने देखा होगा कि कोई भी अकेडमी वाला इसका विरोध नहीं कर रहा चाहिए कोई कौन मजबूर कर रहा है इनको कि या अंदोलन में शात ना दे किस परकार की पाबंदियां उसका कुछ खुला सा करने वाला हूं में जितने भी बच्चे देख रहे हैं उन सभी को बता दूं कि क्यों मजबूर किया जा रहा है कि अकेडमी वाला किसी भी कंडिशन में शात अधियां का साथ ना दे इसके लिए और कौन मजबूर कर रहा किस परकार की पाबंदी आपने देखा होगा पेले जितने भी वीडियो ने जिनोंने नहीं किये नहीं पिकिने अभी तक कईो ने डिलिट कर दियें वीडियो अपने जो टूटिक के बारे में बोले थी उसके पिछे रीजन किया है देखिए मैं आपको बताथा हूं उसके पिछे रीजन किया है और मैं क्या कोई भी अंदोलन में नहीं आयगा रिचे कोई नॉर्मल नागरिक भी आपके साथ-मश तक नहीं रीजन ह cat pojaw उसकर पार कर दी कि इसके कारणा कोई भी एकेड़ी मेला आपके साथ जुड़ना नहीं चाहता। उसके पिछे रीजन ये है कि आपने हिंसा अब दर्वे ट्रेनों में आग लगाना बसों को जलाना यहां तक ही नीजीवानों के बहुत सारे मैंने इसे इंटर्वी भी देख लिए हैं जिनमें आपने नीजीवानों के भी आग लगा दिये अरे किसी गरीब इनसान की गाड़ी जला के आपको नोगरी नहीं मिलने वाली किसी ट्रेन को जला के आपको कुसे नहीं मिलने वाला आपने इस लिवल पर मतलब कि कोई दंगाकारी जैसे देश के विरोध में परदशन होता उस परकार का परदशन आपने किया है तो इसमें इसलिए सब पीछे हट गए सब ने अपने वीडियो भी डिलिट कर लिए कि हम इनका साथ नहीं देंगे क्योंकि जितने भी अकेडमी संचालक है चाहिए कोई भी अकेडमी वाला है या कोई भी है इनसान सब के लिए सबसे सर्वोपरी है राष्टर और राष्टर वादी नीती रखते हैं सभी के सभी सभी के लिए देश सर्वोपरी है उसके बाद में बाकी चीज़े तो जो हर एक इंसान मानता है और इस्पेशली आर्मी की तयारी करने वाला हर नोजवान आर्मी से प्यार करता है और वो देश के लिए अगर उनको मुखा मिले मर मिटने का तो उनको ना कोई पेमेंट सही है ना कुछ और मर मिटेंगे उनको इस देस के लिए लेकिन रीजन यह है कि अकेडमी वालों ने कहा कि हम आप कह साथ देंगे किसी ने कोई डेट ना उस नहीं की किसी ने कोई किसी दरनापरदर सान किसी ने कोई शाहनतीपूरा आंदोलर क की कोई डेट नहीं दी सबी ने विरोध किया था कि हाँ ये हमको बहुत गलत लग रहा है मैं तो अभी भी बोड़ नहीं कि आर्मी का जो पेपर कैंसल वहा है एरपोर का रेजल्ट कैंसल वहा है बिल्कुल गलत वहा बच्चों के साथ और सरकार को इसकी जवाब दे जहत लेंगे हम लेकिन जो बच्चे फिजिकल और मेडिकल पास कर लिए उनका सिर्फ हम पेपर ही लेंगे उनको डाइरेक्ट एंटरी देगे चाहिए कुछ भी करें लेकिन ऐसा होना चाहिए सरकार की तरफ से बले अगनी वीरी बनाएं उनको लेकिन बनाना चाहिए उनको परहता देना चाहिए क्योंकि पिछले दो साल से वो बच्चे पहले पढ़ाओ पास करकर बैठे हैं लेकिन किसी ने कुछ नहीं किया उससे पहले आप लोगों ने इस परकार का परदर्शन कर दिया कि सब को पीछे हटना पड़ा सब चाहते हैं कि कहीं ऐसा नहीं होगा मेरा इसमें देश द्रों का कोई आरोप लग जाए और मेरा नाम आजाए हरे एक इनसान ये सोचने लगा कि ऐसा ना हो कहीं मेरा नाम आजाए अगर मेरा नाम आगया तो क्या होगा नाम आगया तो क्या होगा जैसे कई अकेडमी संचालक गिरबतारी भीवेग हम तो नहीं रहते हैं गिरबतारी से क्योंकि हमने ना तो खभी गलत बोला है हर एक वीडियो में बोला है कि आपको इस परकार के शांती नहीं करनी है शांती पूर्वक तरीके से धर्णा करना है लेकिन आपको किसी ने कुछ नहीं बोला आप इस परकार से एक भीड जमा हो गई और इस लेवल का उपदर वह इस लेवल का आर्ट रोस पैदा कर दिया जिसकी किसी ने कलपना ही नहीं किती गुसा सब में आयता इसमें कोई शक नहीं है और टियोडी की नीती के खिलाब नहीं था गुसा गुसा जो ज़्यादा तर बच्चों में था वो आर्मी पेपर रद होने का था और एरफोर्स का रिजल्ट रद होने का था ये सरू में हमको देखने को मिला तर वो ही मुद्धा आज है योडी सेकिंड प्राइटी है लेकिन फिर भी कोई इस बात को उठाई नहीं रहा क्योंकि आपने उठाने लाई छोड़ा ही नहीं किसी को अब जो भी बंदा इस आंदोल में आ रहा है उसको सरकार पहले से कबजे में ले ले रही है आजा भाई बैट तू मुख्या बन रहा है चल तू बैट तो क्या होगा उसको जैसे दिल्ली में हुआ जैसे भीड हुई पकर लिए बंदों को चलो भाई अब क्या कर लो ग्यांदोल वो चीज़ आप वापस हो रही है तो आपको इस परकार की हिंशा करने की लिए किसने बोला जैसे वोड़'s अब चेटिंग देखिए तो न्यूस प्यार ये अगर वो सही ये तो बहुत गलत है किसने आपको बोला कि थाना फूंग दो किसने आपको बोला पुलिस वाला मार दो किसने ये बोला कि उसके डंडे मार दो औरे वर्दी धारी है वो चाहिए कॉंस्टेबल हो चाहिए कुछ भी हो चाहिए एस भी हो वो वर्दी धारी है उसके उपर हाथ उठाना एक देश के यह मान के से लिए देश वक्ती से खिलवाड आए इस परकार की राय आपको किशने दी अब इसी लिए सब अपना अपना नाम हटा रहे हैं पीछे हट रहे हैं सभी के सभी कोई आपके आंदोलन से जुड़ना नहीं चाहता क्यों क्यों क्योंकि जवाब देना पड़ता है कि आप देश में हिंसा चाहते है नहीं चाहते है देश में हिंसा कोई अब ही यहाँ पर बतुगा कहना कि कि सर हमारी को चुनता भी तो नहीं शान्तिपूर्ण और तरीके से तो बेटा एक दिन नहीं सुनेगा अगर धीट होके बेट जाएंगे तो सुनना पड़ेगा इसमें कोई संदे नहीं है लेकिन आंदुलन का ये रस्ता बिलकुल सही नहीं है देश की ट्रे जो संपती हो उसको नक्सान पहुंचाना लोगों के नीजी वहां जलाना मोटर साइगल जलाना रेलवे स्टेसन जलाना ठाने जलाना ये किसने बताया भाई और कोई साथ नहीं देगा अगर आपको लगता है ये सही है तो फिर आप अकेले करिए भाई हम तो किसी आंदुलन में शरीप नहीं होंगे जैसे हम पता चला में एक भी कहीं पे भी पकेरी में छोड़ के बाहर नहीं गया क्यों कि कौन सुन रहा है हमारी कोई जब सुनी नहीं रहा तो हम काये के लिडर और इसलिए हमने कोई लिडरता नहीं की क्योंकि सुनती नहीं है भीड तो कौन क्यों आएका तुमारे लिए यह क्यों है गाल है को यह है कि आप उसको विछारे को डला दो के ये ये जेल कें अदर उसने कुछ किया नहीं है आप काउनून से बढ़कर कुछ कुछ नहीं है आपको मैने पहले बोला लगता आप चाछ ट्रेंड जला के बहुत बढ़ा अंदोलन कर दिया आई इसा कुछ नहीं है आपको दो मिंट में ख़देड़ देगी पुलीर अगर एसी कारवाइकरों के जैसे जितनी फायर लोंस हुए नो वो मैंने पहले बता दिया था कि आपको दो मिंट में ख़देड़ देगी आप यह भाजूर दिखा रहे हैं चार ट्रेंज लागे तो ऐसा तो आपका है भली कोई और बोला हो तो इसमें क्या कि राजनितिक पार्टियां गुसकेर उसका फायदा उटाती है इसलिए सभी जितने भी अकेडमी ओनलाइन थी यूटूबर्स थे सभी ने अपना हाथ टालिया साइड में कि नहीं यह देश के विरुद जा रहे हम इसमे को यह आना होगा तो वह आएंगे हर इंसान आएगा लेकिन आप शांती पून तरीके से करोगे तो इस प्रकार की फुर्दंग हिंसा करोगे तो कोई शात्मी आएगा भाई वासन में आई जै हिंद जै भारत